हाई फ्रेंट्स वेलकम्टु तु देश्क देवा इंग्लिए सब्सक्राइब करनास फ्रेंट्स कुट्ट कैन और एबल का जो चक्कर है आज आपको मैं समझाने वाला हूँ ठीक है फ्रेंट्स कई कई हम कुट भी लगाते हैं कई अबल टू का इस्तमाल करते हैं कैन तक देखना ज़रूर अगर आप कुड एबल टू और कैन का कॉंसेप्ट अच्छी तरह से समझना चाहते हैं तो फ्रेंड्स अगर हम बोलते हैं कि मुझे दुख है कि कल मैं आपके घर नहीं आ सका तो हम बोल सकते हैं कि I am very sorry that I could not come to your house yesterday अगर हम इसी संटेंस को ऐसा बोले कुड की जगा अगर हम एबल टू लगा कर बोले तो तो हम बोलेंगे I was not able to come to your house yesterday so I am very sorry okay friends हम दोनों तरिके से ऐसे संटेंस को बोल सकते हैं but could सिर्फ बीते हुए कल के लिए इस्तमाल नहीं होता है बलकि आज के लिए इस्तमाल हो सकता है और आने वाले कल के लिए इस्तमाल हो सकता है तो उसी कोंसेप्ट को आज हम क्लियर करने वाल है वोके फ्रेंट्स जैसे कि कल मैं नहीं आ सका ठीक है कल मैं नहीं आ सका I couldn't come yesterday अगर हम यह study बोल देते हैं तो इससे clear हो जाता है कि बीते इसका है कि मैं नहीं आ सकता हूं या मैं नहीं आ सकूंगा वोके फ्रेंट्स तो मैं कल नहीं आ सका I couldn't come yesterday आज मैं नहीं आ सकता I couldn't come today हम कुड़न की जगह कैन भी बोल सकते हैं और कैन की जगह हम कुड़ भी इस्तिमाल कर सकते हैं वोके फ्रेंट्स अगर हम टुड़े लगा जैते हैं का I couldn't come today तो समझ में आ जाता है कि आज की बात हो रही है नहीं आ सकता हूं अगर हम बोलेंगे कि कल मैं नहीं आ सकूंगा तो वहां पर हम बोलेंगे कि I will not be able to come tomorrow वोके फ्रेंट्स तीनों के लिए हम इस्तिमाल कर सकते हैं सिर्फ good का लेकिन able to का भी हम इस्तिमाल कर सकते हैं वोके फ्रेंट्स साथ साथ जैसे कल मैं नहीं आ सका I couldn't come yesterday I was not able to come yesterday आज मैं नहीं आ सकता हूं I couldn't come today I cannot come today कल मैं नहीं आ सकूंगा I couldn't come tomorrow I shall not be able to come tomorrow हो गया ना त्हगे हम तीनों का जो अब द्रब कर रहे हैं तो पास घैसे शंतिमाम्जान नहीं और विर रउन लेते हैं ज जैसे भी बढ़ सकते हैं, he was not able to meet me, वह मुझसे नहीं मिल सकता है, he couldn't meet me, अगर हम सिर्फ इतना ही बोलते हैं, today, tomorrow, yesterday, अगर कुछ नहीं बोलते हैं, तो हाँ confusion आली बात हो जाती है, कि क्या, नहीं मिल सकूँगा, नहीं मिल सका या नहीं मिल सकता, he couldn't meet me, today, he cannot meet me, वह मुझसे नहीं मिल सकेगा, he couldn't meet me, सिर्फ इतना ही बोलने से confusion रहेगा, इसलिए अगर हम tomorrow, अगर लगा देते हैं, या today evening, तो बात किलियर हो जाती है, जैसे हम बोलेंगे, कि वह कल मुझसे नहीं मिल सकेगा, he couldn't meet me tomorrow, इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं, जब हम सिर्फ couldn't meet me, ऐसा हम बोलते हैं, कि he couldn't meet me, तो उसकी जगा पर हम won't be able to का अगर इस्तेमाल करते हैं, तो बात बहुत ही अच्छी दरह से clear हो जाती है, कि he won't be able to meet me, ओका फ्रेंज, वे लोग मैच नहीं जित सके, they couldn't win the match, they weren't able to win the match, वे लोग मैच नहीं जित सके हैं, they can't win the match, वे लोग मैच नहीं जित सकेंगे, they won't be able to win the match, हम वहां नहीं जा सके, we couldn't go there, we weren't able to go there, हम वहां नहीं जा सकते हैं, we can't go there, हम वहां नहीं जा सकेंगे, या नहीं जा पाएंगे, we shan't be able to go there, मैं उसे पैसे नहीं जे सका, I couldn't give him money, I wasn't able to give him money, मैं उसे पैसे नहीं जे सकता हूं, I can't give him money, मैं उसे पैसे नहीं दे सकूंगा, I couldn't give him money, यह भी सही है, बड़े आपर tomorrow, अगर हम नहीं बोलते हैं, tomorrow या today evening ऐसा कुछ नहीं बोलते हैं, तो confusion यह बात रहती है, इसलिए हम ज़्यादा तर इस्तवाल करते हैं, कि I shan't be able to give him money, मैं उसके साथ नहीं रह पाया, I couldn't live with her, I wasn't able to live with her, मैं उसके साथ नहीं रह सकता हूं, I can't live with her, मैं उसके साथ नहीं रह पाऊंगा, I shan't be able to live with her, मैं उसकी समय पर मदद नहीं कर पाया, I couldn't help him on time, I wasn't able to help him on time, मैं उसकी समय पर मदद नहीं कर सकता हूं, I can't help him on time, मैं उसकी समय पर मदद नहीं कर सकूंगा, या मैं उसकी समय पर मदद नहीं कर पाऊंगा, I shan't be able to help him on time, तुम्हारा भाई पैसे जमा नहीं कर पाया Your brother couldn't deposit money Your brother was not able to deposit money तुम्हारा भाई पैसे नहीं जमा कर सकता है Your brother can't deposit money तुम्हारा भाई पैसे नहीं जमा कर पाएगा या तुम्हारा भाई पैसे नहीं जमा कर सकेगा Your brother won't be able to deposit money वा मुझे book नहीं लोटा सका He couldn't return my book He wasn't able to return my book वा मेरी book नहीं लोटा सकता है He can't return my book वा मेरी book नहीं लोटा सकेगा He won't be able to return my book मैं कल छे बजे नहीं लोटा पाया I couldn't wake up at 6 o'clock in the morning I wasn't able to wake up at 6 o'clock in the morning मैं कल छे बजे नहीं लोटा पाऊंगा I shouldn't be able to wake up at 6 o'clock in the morning मैं कल मुंबई नहीं जा सका I couldn't go to Mumbai yesterday मैं मुंबई नहीं जा सकता हूँ I can't go to Mumbai मैं कल मुंबई नहीं जा सकूँगा अब इसमें कल हमने बोला है इसलिए हम couldn't लगा कर भी बोल सकते हैं आराम से समझ में आ जाएगा I couldn't go to Mumbai tomorrow या I shan't be able to go to Mumbai tomorrow ओका फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स ये था able to could or can का चक्कर मतलब आपको समझ में आ गया होगा सारा कॉंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि could able to और can का कॉंसेप्ट क्या है किसका इस्तमाल हम कैसे कर सकते हैं जहां पर हमने could का इस्तमाल किया वहां पर हम able to का भी इस्तमाल कर सकते हैं ओके फ्रेंट्स अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक किया किजी अगर अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करके अल नोटिफिकेशन को अन कर दिजे ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहा है और आप इंग्लिश घर बैठे मुर्त में सिखते रहें तो अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक्स थैंक्स अलोट और धनिवाद अगर आपको इंग्लिश में लिखना पढ़ना नहीं आता है और आप लिखना पढ़ना सिखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जाएए चैनल के प्ले लिस्ट पर उपर प्ले लिस्ट लिखावा होगा उस पर क्लिक कीजिए फिर उसके बाद सारे प्ले लिस्ट खुल जाएंगे और उपर से जो तिसरे नमबर पर रहे जहां पर लिखा है इंग्लिश में लिखना पढ़ना सिखे उस प्ले लिस्ट को क्लिक कीजिए सारे वीडियो जा जाएंगे यहाँ पर साथ वीडियो है इन सातों वीडियोज को देखने के बाद आपको इंग्रिश में लिखना पढ़ना जरूर आ जाएगा